हेलो स्टूडेंट, थोड़ी डिले वीडियो है क्योंकि अभी मैं सॉल्व ही करने बैठा था एग्जाम पेपर आपका, मैंने सॉल्व कर दिया है। ये पहले का बी पार्ट है और क्वेश्चंस पेपर भी मैं अपलोड करने जा रहा हूँ एप्लीकेशन में। मैं एप्लीकेशन का लिंक डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में ना, तो वहाँ से आप क्वेश्चन पेपर और इसका पीडीएफ भी आ, कर सकते हैं आप। तो मैं question number one one by one अभी अपलोड कर रहा हूँ मैं। क्वेश्चन पेपर पूरा एक साथ मिल जाएगा। इसके साथ देखिए ये है हमारा पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा अभी आपको। क्वेश्चन नंबर टू का ए पार्ट, इसमें कंफ्यूजन कोई नहीं होना चाहिए। जो भी कंफ्यूजन है आप इसके अंदर कमेंट करेंगे, रिप्लाई मिल जाएगा। फिर भी मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे ग्रेजुएटी जो है ये सिक्सटी टू थाउजेंड रुपीज़ जो एवरेज सैलरी लिया गया है ये दस महीने का, ठीक है, एक्सेस मंथ इग्नोर हो जाएगा। सर डिडक्शन इसमें क्यों नहीं दिया? क्योंकि न्यू रिज्यूम ऑप्ट किया है इसलिए इसको फिफ्टी थाउजेंड का डिडक्शन नहीं मिला। और ये बड़े वाला सैलरी का क्वेश्चन है, कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लाइबिलिटी। तो इसके अंदर क्या क्या है आप देख लो। बेसिक सैलरी दस महीने का, क्योंकि इसमें वो वाला लगेगा आपका ग्रेड सैलरी, पहली क्लास करी हो तो याद हो आपको। आरएफए वगैरह मैंने दे दिया है डिडक्शन, आरपीएफ भी दे दिया है मैंने। मेडिकल ट्रीटमेंट क्योंकि किसी और के लिए है तो फुल्ली टैक्सेबल सैलरी। हाँ देखो टेलीफोन नील कर दिया क्योंकि मैं एजम्पशन ले रहा हूँ कि ये घर पे ही लगा है ऑफिस के काम के लिए, तो इसलिए नील। गिफ्ट भी उनचास सौ, पाँच हज़ार तक तो नील ही होता है तो इसलिए नील है। मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए अगर एक्सीडेंटल पॉलिसी लेते हैं तो एग्जेम्प्ट होता है, इसलिए ये टैक्सेबल हो गया। कार के अंदर मैंने ड्राइवर को अज्यूम कर लिया है सर। अज्यूम क्या किया है मैंने कार के अंदर, क्योंकि रनिंग एंड मेंटेनेंस कह रहा है वो, तो रनिंग में ड्राइवर भी अजम्पशन है ये, ये आपको नोट में लिखना पड़ेगा सारी बातें। लंच का देखो मैंने कर रखा है, सैलरी टोटल आ गया, डिडक्शन दे दिया क्योंकि ये ओल्ड रिज्यूम के अंदर है। और साथ के साथ इधर पीछे वर्किंग नोट है आपका ग्रेड सैलरी का, आप देख सकते हो। और इसके बाद आपका आरएफए का भी मैंने कैलकुलेट कर दिया है। कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लाइबिलिटी थोड़ा जल्दी जल्दी किया है, हो सकता है कैलकुलेशन में मिस्टेक हो, और आप एक बार चेक कर लीजिएगा, कमेंट में लिखिएगा, मैं रिप्लाई कर दूंगा। और नीचे एक एप्लीकेशन का मैं लिंक दे रहा हूँ, और वो न्यू एप्लीकेशन है क्योंकि सर्वर जो पुराने वाले एप्लीकेशन का ऑलरेडी फुल चल रहा है, तो न्यू एप्लीकेशन पर मैंने डाल दिया ये पीडीएफ फॉर्मेट भी। आप स्टडी मटेरियल में जाएंगे ना तो वहाँ पे आ जाएगा एक पीडीएफ में, स्टडी मटेरियल टॉप पे ही दिख जाएगा आपको। और ये हमारा टैक्स लाइबिलिटी है, उसके अकॉर्डिंगली है, ठीक है ना। अब इसमें कुछ बच्चों को ना डिडक्शन में दिक्कत आ सकती है। सबसे पहले एटीसी तो आरपीएफ वाला हो गया, एटीटीटीए आपका इंटरेस्ट वाला हो गया, एटीजी पीएम केयर हो गया, एटीडी मेडिकल करवाया था। एक पॉलिटिकल पार्टी को इसमें दिया था तो वो वाला एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा क्योंकि इसने कैश में कर दिया, अदर देन कैश मिलता है वहाँ पे, ठीक है। तो अभी मैं इसके बाद मैं अभी देखो अभी मैंने किया ही नहीं है तो क्या भेजूँ, तो कैपिटल गेन आपको भेजने वाला हूँ मैं करके, और एचपी बस दो क्वेश्चन मैं करा दूंगा। और एक आपका आ, कौन सा था लास्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन भी मैं करके भेज दूंगा पीजीपीपी वाला। तो होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। तो लिंक एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड करके पीडीएफ भी ले सकते हैं इसका, और इसका पूरे क्वेश्चंस का पीडीएफ भी आपको अवेलेबल हुआ। Thank you so much.